नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल हिल्थ केर टिप्स में जहां हम आपके लिए स्वास्त और आयरवेड से जुड़ी महतपूर जानकारिया लेकर आते हैं दोस्तों आज का वीडियो बहदी खास होने वाला है तो कि आज हम बात करेंगे एक ऐसे आवसदी की बारे में जिसे आयरवेड में अम्रित कहा गया है जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं सहद की सहद ना केवल एक प्राकिर्तिक स्विट्लर्स है बल्किए आपके स्वास्त और जीवन सहली को बहतर बनाने में भी मदद करता है तो चलिए जानते हैं सहद की पोसकत्त फायदे सेवन का सही तरीका और इसकी सेक्स्वल बेनिफिट्स दोस्तों वीडियो को अन तक जरूर देखें क्योंकि इसमें आपको बताएंगे सहर से जुड़ी कुछ महतपूर टिप्स और यदि आप इसे आधा दूरा देखेंगे तो आपको फूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी तो इसलिए वीडियो को आप अन तक जरूर देखें दोस्तों अब हम बात करेंगे सहद में मौजूद पोसकत्तों के बारे में सहद में कई ऐसे पोसकत्तों पाय जाते हैं जो हमारे स्वास्त और सेहत के लिए जरूरी होते ह दोस्तों सहद में प्रक्टोज और गुलकोज पाय जाते हैं जो हमें ततकाल औरजा देने में मदद करते हैं इसमें विटामिन सी, विटामिन बी और मिनर्ल्स जैसे केल्सियम, मैगनीसियम और पोटेसियम भरपूर मात्रा में पाय जाते हैं जो हमारे स्वास्त और सिहत के ये जरूरी होते हैं दोस्तों सहद में पाया जाने वाला एंटी आक्सिडेंट ये आपकी इमिल्टिव को बढ़ाते हैं और सरीर को डिटॉक्स करने में मदद करते हैं यदि हम कम सब्दों में कहें तो सहद ना केवल हमारे सरीर को पोशड देता है बलकि हमें कई ये कई सारी बीमारियों से बचाने में भी मदद करता है दोस्तों ये थे सहद में पाया जाने वाले महत्पूर पोश्तत्त अब हम जानेंगे सहद खाने से हमें कौन-कौन से स्वास्तिलाब मिलते हैं दोस्तों सहद खाने के दोस्तों सहद खाने के फायदे अनेक हैं आईए इने बारीकी से समझते हैं नमबर वन सहद हमारी रोग प्रतिदुसक चमता को बढ़ाने में मदद करता है दोस्तों सहद में मौजूद एंटी वैक्टिरियल गुड नमबर वन सहद हमारी रोग प्रतिदुसक चमता को करने में मदद करता है दोस्तों सहद में मौझूद एंटी वैक्टिलियल और एंटी वाइरल गुड बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं यदि सहद को अपनी डाइट में आप सामिल करते हैं तो आपकी रोग प्रतिदोधक छमता बढ़ती है और आप कई सारी बीमारिय सब्सक्राइब करते हैं तो सहद को अपनी डाइट में जहुर सामिल करें तो कि आपके पाचनतन को बहतर बनाने में आपका मदद कर सकता है नमबर त्री सहद तवचा और बालों के लिए बरदान है दोस्तों सहद का निमित रूप से सेवन करने से आपकी तवचा में ग्लो और मजबूद बनाये रखने में भी मदद करता है नमबर फोर सहद वजन को नियंतरित करने में भी मदद करता है दोस्तों सहद और गुनगुने पानी का मिसरन आपकी मेटा बोलिज्म को तेज करता है जिससे आपका वजन धीरे धीरे कम होने लगता है यदि आप मोटापा से परिशान है तो सहथ और गुंगने पानी को मिला कर आप एक साथ पीते हैं तो निश्ची तोर पर ये आपके मोटापे को कम करने में मदद कर सकता है नमबर फाइब सहद दिल की सेहत को सुधारने में भी मदद करता है दोस्तों यदि आप दिल की विमारियों से परिशान हैं तो सहद आपके लिए एक रामबाड औसली की रूप में कारे करता है यदि आप सहद का सेवन करती हैं तो यह आपकी ब्रण सर्कुलेशन को वेहतर बनाता है और कोलेस्टराल को नियंतिरत रखने में मदद करता है नमबर शिक्स सहद सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से राहा दिलाने में मदद करता है नमबर सेवन सहद हमारे सरीर में स्टेमना को मजबूत बनाये रखने में भी मदद करता है दोस्तों यदि आप उपने स्टेमना को बहतर बनाये रखना चाहते हैं तो सहद को अपने डाइट में दूद के साथ जरूर सामिल करें क्योंकि सहद में प्राकिर्तिक सरक्रा और विटामिन्स भरपूर मात्रा में पाई जाते हैं जो हमारे सरीर को उर्जा प्रदान करने में मदद करते हैं और हमारे सरीर की स्टेमना देरे-देरे मजबूत होने लगती है करने में सहायता करता है। दोस्तों सहथ टेस्टो cognitive कि अस्तर को बढ़ाने मुं मदद करता है जो पूर्सों की यौन शंनक्ता के लिए आवश्य होता है यहाफ अपनी यौन श्वाटा को बढ़ाना चाहते हैं तो सहथ को दूध के साथ जरूर दिये क्योंकि इसमें कई सायरे ऐसे और सधी गुड़ आजाते हैं जो आपकी इस्टेमना को मजबूत बनाएंगे और धीरे आप यौन स्वास्त से जिसी धीरे धीरे आपका यौन स्वास्त मेहतर होने लगता है नमबर नाइन सहद प्रजन चमता को सुधार करने में भी मादद करता है दोस्तों सहद ने केवल पूरुस बलकि महिलाओं के लिए वहत आयदेमन माना जाता है क्योंकि यदि महिला और पूरुस दों सहद का सेवन करते हैं तो उनकी प्रजनल स्वास्त में सुधार आता है और उनकी प्रोड़क्टिविटी धीरे धीरे बढ सहद को स्वास्त करने में जरूर रात के समयू सोने से पहले आप दूध और सहधका सेवन करें आप ज्यादा लाग प्रदान कर सकता है तो दोस्तों ये थे सहत खाने के कुछ महत्पूर फायदे अब सवाल उड़ता है कि सहत का सेवन कैसे और कितनी मात्रा में करना चाहिए तो दोस्तों ये थे सहत खाने के कुछ महत्पूर फायदे अब सवाल उड़ता है कि सहत का सेवन कैसे और कितनी मात्रा में करना चाहिए यह एक सिंपल सवाल है दोस्तों आप जाना एक से दो चम्मच सहत का सेवन करते हैं तो यह आपके लिए पर्याप्त है आप इसे गुर्गुरा पानी दूद या नीबु के साथ मिला करके पी सकते हैं लेकिन दोस्तों इस बात का आपको ध्य चाहिए कि सहत को कभी भी किसी गर्व चीज के साथ ना मिलाएं क्योंकि इससे इसके पोसकत तो नश्ट हो जाते हैं इसलिए सहत को हमेशा तो दोस्तों यह थे सहत खाने के महत्फूर फायदे और इस्तमाल करने का सही तरीका हमें उमीद है कि यह जानकारी आपको उप्यों स्क्राइब करना नहीं बूलें और वेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसी तरह की अन्य वीडियो को देखने के लिए आप में कमेंट बाक्स में बता सकते हैं कि आप किस टॉपिक पर अगली वीडियो देखना चाह